प्रफिशन नमबर 16 देखिए, find the focal length of a lens of power minus 2.0 diopter, what type of lens is this, ठीक है, अब देखे बच्छों, मैं आपको बता दू कि कभी भी आपका concave lens हो, ठीक है ना, concave lens हो या concave mirror हो, या concave mirror हो, ठीक है ना, concave lens हो और चाहे concave mirror हो, इन दोनों का ही focal length कैसा होता है, negative, याद रखेगा, दोन नहीं भी दिया है, तो आपको लेना पड़ेगा, concave mirror और concave lens का focal length कैसा होता है, negative, और वहीं पर दूसरी और बच्छों, convex, convex lens हो, या आपके पास क्या हो, convex mirror हो, ठीक है ना, इनका जो focal length का sign आएगा, वो कैसा आएगा, आपको हमेशा positive दिखाई पड़ेगा, ठीक है ना, बा पावर का formula क्या होता है, power of the lens का formula क्या होता है, P is equals to one upon focal length, ठीक है, power is equals to what, the receive focal of focal length, okay, P is equals to one by F होता है, हमको सब को पता है, अब अच्छो धिहान से आप खुद अपना दिमाग लगाई है, देखें, power is equals to one upon F, अगर होता है, देको one तो उपर positive है, ठीक, अब पावर कब positive हाई यहाँ पर बच्छो इन्होंने question में हमको क्या दिया हुआ है, ध्यान से चेक करिए, power of lens minus 2.0 diopter दिया हुआ है, ठीक है ना, तो power तो इन्होंने हमें कैसे दिया हुई है, negative, याने कि बच्छो आपको दिमाग लगाना अच्छी कि जरूर focal length कैसी रही होगी, negative, जरूर focal length कैस आ गई बच्छों, तो कौन सा lens होगा वो, देहां से चेक करिए बच्छों, कौन सा lens होगा, वो आपका concave lens होगा की नहीं होगा, ठीक है ना, simple है, बस, तो लगा दीजे formula, please equals to 1 upon f, focal length आपको निकालना है, तो यहाँ से देखिए बच्छों, power की जगा आपने क्या रखना है, माइनस 2.0, माइनस 2.0 का मतला माइनस 2, ओके, माइनस 2, a diopter is equals to 1 upon f, और याद रखिए बच्छों, जब भी power diopter में दिये होती है, तो focal length हम किसमें लेते थे याद करो, meter में, भाई, याद करिए, आपको दिखाता हूँ, देखिए बच्छों, जो focal length है, ठीके ना, focal length अग तो 1 upon minus 1, 1 upon 1 कितना हो जाएगा, 1, तो minus 1, क्या, चेक करो, नीचे क्या रखा था, minus 1, meter न, तो minus 1, और meter उपर जाएगा, meter inverse, तो minus 1, meter inverse को ही क्या बोला आता है, diopter, ठीक, good out है, तो अगर आपको power diopter में दिये, तो focal length automatically meter में आएगी, good out है, बताईए, तो आईए हम आपको कर कर दिखाते है, diopter का मतलब ही होता है, meter inverse, तो minus 2, और diopter की जगा क्या लिख दिया, हमने meter inverse लिख दिया, 1 upon f, यह सा हो गया, ओके, आप देखो, इसका क्या मतलब है, minus 2, meter inverse का मतलब, meter कहा चला जाएगा, upon me, is equals to 1 upon f, सही है, को डाउट अब यहाँ से f की value निकाल लीजे, प into minus 2, यहने कि minus 2 into f is equals to 1 into meter, तो 1 meter हो जाएगा, अब यह minus 2 इदर जाके divide लगा देगा, यहने कि focal length is equals to 1 meter upon me, minus 2, 1 upon 2 कितना होता है, 0.5, तो focal length कितना हो जाएगा, 0.5, लेकिन sign कैसा लागेगा, minus, लीजी, focal length 0.5 meter आगे, minus 0.5 meter, अब कुछ बच्चे मेरे को बोलते है, सर आप यहां पर unit क्यों रखके दिखा रहे हो, सर क्यों confuse कर रहे हो इतना, तो मेरी बास सुन लो, आपको नहीं रखना, आप मत रखो बच्चों, आप सीधे ऐसे निगाल लो, p is equals to 1 upon f, ठीके न, और यहां से f को इदर बेज़ दो, f is equals to 1 upon p, बबस solve कर लो, इसको 1 upon, और p, पावर जो भी दिया, उसको रख दो, कितना है, माइनस 2 है, माइनस 2, तो पावर की दिखा, माइनस 2 रख दो, बस, सिंपल, इसको solve कर लो, जो भी answer आएगा, उसका आगए, मीटर लिख दो, खतम कहानी, बस, ठीके, तो 1 upon 2, कितना हो गया, 0.5 हो गया, और आगे माइनस लगा दीच is this, तो answer is, this lens is, this lens is what, this lens is, बताइए, focal length negative, कौन से lens है, concave, this lens is, concave lens, बताइए, this lens is concave lens, simple है, कर सकते है,